नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? SCS ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर मैं आपके साथ हूं आपका दोस्त पंकज शर्मा और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ब्रह्मांड की उत्पत्ति या ORIGIN OF UNIVERSE के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं कि ब्रह्मांड क्या है। दोस्तों, अक्सर टीवी में हम अंतरिक्ष के दृश्य देखते हैं और उन्हें ही ब्रह्मांड समझ लेते हैं, लेकिन ब्रह्मांड की परिभाषा इससे कहीं अधिक विस्तृत और विशाल है। इसे सामान्य शब्दों में यदि समझने की कोशिश करें तो हम कह सकते हैं कि अस्तित्वमान समस्त द्रव्य एवं ऊर्जा का सम्मिलित स्वरूप ही ब्रह्मांड कहलाता है। इसमें न केवल आप और मैं, बल्कि छोटे से छोटे अणु से लेकर बड़ी से बड़ी आकाश गंगाएँ एवं उनके समूह, जिसे सुपर क्लस्टर कहते हैं, आदि सभी शामिल हैं। दोस्तों, ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संदर्भ में यदि सिद्धांतों की बात करें तो समय-समय पर अलग-अलग वैज्ञानिकों ने इसके संदर्भ में अलग-अलग सिद्धांत प्रस्तुत किए हैं, लेकिन इन सभी सिद्धांतों में सबसे ज़्यादा मान्य सिद्धांत है हेनरी जॉर्ज लेमेत्रे के द्वारा प्रतिपादित किया गया महाविस्फोटक सिद्धांत, जिसे बिग बैंग थ्योरी के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, यदि लेमेत्रे की बात करें तो लेमेत्रे बेल्जियम के पादरी रहे हैं और खगोल, खगोल शास्त्री भी रहे हैं, साथ ही साथ बेल्जियम की यूनिवर्सिटी में भौतिकी के प्रोफेसर भी रहे हैं जॉर्ज लेमेत्रे। बिग बैंग सिद्धांत के तहत ब्रह्मांड के विस्तार की अवस्थाएँ। दोस्तों, लेमेत्रे ने ब्रह्मांड के विस्तार की निम्नलिखित अवस्थाएँ बताई हैं। लेमेत्रे के अनुसार जो महाविस्फोट की घटना है वो आज से लगभग 13.7 अरब वर्ष पहले हुई थी और इनके अनुसार अपनी आरंभिक अवस्था में ब्रह्मांड एक संकुचित या छोटे से बिंदु के रूप में अवस्थित था। इसमें वे सभी पदार्थ मौजूद थे जिनसे ब्रह्मांड बना था और इसका आयतन बहुत ही सूक्ष्म था एवं तापमान तथा घनत्व बहुत ज़्यादा या अनंत तक था। कालांतर में इन तत्वों के कारण इस बिंदु में अत्यधिक संकुचन हो गया, अर्थात ये और सिकुड़ने लगा। जब इसके सिकुड़ने की क्षमता खत्म हो गई तो इस बिंदु में बहुत तेज विस्फोट हो गया और इस विस्फोट के परिणाम स्वरूप ही इसमें मौजूद सारा द्रव्यमान, सारे तत्व बाहर चारों तरफ फैल गए और इसी के कारण ही ब्रह्मांड अस्तित्व में आया है। दोस्तों, इस घटना के पहले ना तो समय अस्तित्व में था, ना ही स्पेस, ना ही कोई मैटर या पदार्थ। जैसे ये विस्फोट हुआ तब से समय अस्तित्व में आया, स्पेस अर्थात दो वस्तुओं के बीच की जो जगह है उसका भी उद्भव हुआ और साथ ही साथ कई पदार्थ बने। न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉनों जैसे तत्व भी इसी समय अस्तित्व में आए थे दोस्तों, और इन्हीं के कारण आगे जाकर धूल के कण और गैसों का निर्माण हुआ। इन गैसों के संलयन के फलस्वरूप बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न हुई, जिस ऊर्जा से ही आगे जाके तारों का निर्माण हुआ। कई तारों के मिलने से आकाश गंगाओं का निर्माण हुआ और कई आकाश गंगाओं के समूह से सुपर क्लस्टर का निर्माण हुआ, अर्थात आकाश गंगा के समूह का निर्माण हुआ। तो दोस्तों, इसी प्रकार तारे, मंदाकिनी, ग्रह, उपग्रह, क्षुद्रग्रह आदि का निर्माण हुआ और ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई। वैज्ञानिकों के अनुसार इसी समय से ब्रह्मांड का विस्तार निरंतर जारी है। इस चित्र के माध्यम से दोस्तों आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार यह विस्फोट हुआ और विस्फोट के फलस्वरूप कैसे क्रमिक रूप से ब्रह्मांड का विस्तार हुआ और वर्तमान में धरती पे जो जीवन है वो अस्तित्व में आया है। तो आप इस चित्र को अच्छे से देखिएगा। दोस्तों अब बात करते हैं ब्रह्मांड के विस्तार की। ब्रह्मांड के विस्तार से सामान्य आशय है आकाश गंगाओं का एक दूसरे से दूर जाना या अंतरिक्ष के विभिन्न पिंडों के बीच की दूरी का बढ़ना ही ब्रह्मांड का विस्तार है। और इस विस्तार का कारण है बिग बैंग के दौरान लगा व्यापक बल या ऊर्जा। दोस्तों जब बिग बैंग हुआ था तो उसके दौरान बहुत बड़ी मात्रा में बल या ऊर्जा उत्पन्न हुई थी और इसी बल या ऊर्जा के कारण जितने भी पिंड थे सब एक दूसरे से दूर जाने लगे। यह बल अभी भी इन पिंडों पर कार्यरत है, इसीलिए सभी पिंड एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, ऐसा वैज्ञानिकों का मानना है। यदि इसके साक्ष्य की बात करें तो सबसे पहले एच ई हबल ने 1920 में एक टेलीस्कोप बनाया। इस टेलीस्कोप के माध्यम से इन्होंने सिद्ध किया कि आकाशगंगा या तारों के बीच की दूरी बढ़ रही है, अर्थात हम यह कह सकते हैं कि कभी न कभी यह पास रहे होंगे और अब दूर होते जा रहे हैं। 1966 में जॉर्ज लेमेत्रे के शोध को 1967 में रॉबर्ट वैगनर ने आगे बढ़ाया। उन्होंने भी कहा कि बिग बैंग में कही गई बातें सत्य है। नासा ने जून 2001 में मैप अर्थात माइक्रोवेव एनिसोट्रॉपी प्रोब नामक एक अनुसंधान किया। इसमें एक उपग्रह के माध्यम से नासा ने इस बात की पुष्टि की कि तारा और उसके साथ के ग्रह उपग्रह घूर्णन तथा परिक्रमण गति करते हुए तारे के साथ ब्रह्मांड के केंद्र से दूर जा रहे हैं, अर्थात यह सभी दूर की तरफ गमन कर रहे हैं। इसका मतलब ब्रह्मांड का विस्तार जारी है। हाल ही में जॉन मथेर ने 800 किलोमीटर की ऊंचाई पर एक उपग्रह स्थापित किया और इस उपग्रह के माध्यम से कहीं ना कहीं पुष्टि की है कि सभी चीज़ें एक दूसरे से दूर जा रही हैं। दोस्तों इन शोधों के आधार पर विभिन्न वैज्ञानिकों ने संभावना जताई है कि सारे पदार्थ एक दूसरे से दूर जा रहे हैं क्योंकि इनके पीछे कोई ना कोई ऊर्जा काम कर रही है। लेकिन जब यह ऊर्जा समाप्त हो जाएगी तो सभी पदार्थ पुनः एक संकुचित बिंदु में समाहित हो जाएँगे और पुनः कोई बिग बैंग होगा, फिर पुनः सारी चीज़ें विस्तारित होने लगेंगी और फिर पुनः सभी चीज़ें एक संकुचित बिंदु में समाहित हो जाएँगी। यह क्रम निरंतर चलता रहेगा।
दोस्तों, अब बात करते हैं ब्रह्मांड से संबंधित कुछ विशेष तथ्यों के बारे में। सबसे पहले ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित अन्य सिद्धांत, जिनमें प्रमुख हैं साम्य अवस्था या सतत सृष्टि या स्थिर अवस्था का सिद्धांत, जो थॉमस गोल्ड व हरमन बॉन्डी ने प्रतिपादित किया। दोलन का सिद्धांत अलन संडेज ने दिया। स्फीति सिद्धांत एलन गुथ के द्वारा दिया गया है। लेकिन इसके अलावा सबसे मान्य सिद्धांत था बिग बैंग का सिद्धांत, जो हम पढ़ चुके हैं। दोस्तों, ब्रह्मांड का व्यास 10 की घात आठ प्रकाश वर्ष है, अर्थात 10 की घात आठ प्रकाश वर्ष के बराबर ब्रह्मांड का विस्तार का अंदाजा लगाया गया है। प्रकाश वर्ष दूरी मापन की इकाई है, ना कि समय को मापने की, और एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी को ही एक प्रकाश वर्ष कहते हैं। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव चार छः एक गुणा एक हज़ार बारह किलोमीटर के बराबर। सबसे तेज गति प्रकाश की है। प्रकाश लगभग तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से गमन करता है। पारसेक दूरी मापन की सबसे बड़ी इकाई है। एक पारसेक बराबर तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। अंतरिक्ष में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली गैस है हाइड्रोजन गैस। अंतरिक्ष यात्रियों की लंबाई अंतरिक्ष में दो तीन इंच बढ़ जाती है क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल यहाँ पर शून्य होता है और जो रीढ़ की हड्डी के बीच में कुंडलियाँ होती हैं वो वो ढीले हो जाते हैं जॉइंट्स। अंतरिक्ष में हम सुन नहीं सकते क्योंकि आवाज़ के लिए एक माध्यम चाहिए और अंतरिक्ष में कोई माध्यम नहीं होता, इसलिए अंतरिक्ष यात्री संपर्क करने के लिए रेडियो तरंगों का प्रयोग करते हैं। और दोस्तों 2017 में भारतीय वैज्ञानिकों ने एक सुपर क्लस्टर की खोज की थी जिसका सरस्वती नाम दिया गया है। सुपर क्लस्टर का मतलब होता है कई सारी आकाशगंगाओं का समूह, जिसकी खोज हाल ही में 2017 में भारतीय वैज्ञानिकों ने की थी और इसे सरस्वती नाम दिया गया है। दोस्तों, आशा करता हूं कि आज के इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ समझ में आया होगा। मेरे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।